नमस्कार, मुजिकल हेलिटेज में आज हम आपकी जिस खास महमान से मुलाकात कराने जा रहे हैं, उनके परिचे के तौर पे जाने क्यों मेरे जहन में एक शेर आ रहा है, मुनवाराना साब का शेर है, कि उन घरों में जहां मिट्टी के घड़े होते हैं, कद में छोटे हों, म मुजिकल हेलिटेज के लिए समय निकाला, बातचीत का सिलसला शुरू करते हैं, राजेन जी, पहला सवाल तो यही कि, जैसा मैंने कहा आपके परिचे के लिए, कि उन घरों में जहां मिट्टी के घड़े होते हैं, कद में छोटे हों, मगर लोग बड़े होते हैं, एक अच बात बता सकता हूँ, कि गुरू जी हमेशा एक चीज बोलते थे, कि आप जिस तरीके से अंदर हैं, वोसी तरीके से आप मंच पर आ जाते हैं, तो जो सोच या जो विचार आपको मिले हैं, अपने परिवार से और जो परंपरा से, वो विचार ही आपको इनसान बनाते हैं, और एक इनसान पहले होता है, फिर उसके बाद वो कुछ खुला कार है, जो भी शृणी में जाये, वो बात की बात है, पैदा होता है, तो कुछ भी नहीं करता है, वो जल सनसकार से आगे बढ़ता है, तो अच्छा इनसान सही माइने में भूँप है, कि अगर अच्छा कलाक वो आप से ड़ते नहीं विए इसको दूसरी तरी जिसकर मैं कहुं तो आपका जो नंके साथ बरताव हो बड़ा दोस्ताना है आप दोस्तों की तरह से रहते हैं उनके साथ कैसे आप परिभाश्यित करते हैं गुरू शिश्य के जो परंपरा है जो वो रि emptल है जो इतर की जो भी उसको तकलीफ या खुशी है या वो जो महसूस करता है वो बिंदास गुरू से बोल सके अगर उसे डरा-डरा के या उसको हम दबा के उसे रखें, तो हम उसे जैसे एक मिट्टी होती, उसे पीट पीट के उसे प्यार से भी तो रखते हैं, काली पीट के मिट्टी से कभी कोई अच्छी आकरती नहीं निकल के आई, वो आकरती दोनों तरफ से बन के आती है, तो जो बच्चे या जो भी इंसान भी तो बनना है, तो अच्छा इंसान बनना है, उसे लिए वो पहले सहज रहे, सहजता से अपने आपको रखे, और वाके वो मेरे जहां गुरू की एक इज़त होती है, उनको कायम रखना चीए, काम के वक्त वो बिल्कुल हम ऐसे हैं, ये ठीक नहीं है, तो वो एक काम का दाइरा ऐसे है, काम हुआ, शिक्ष्या का लिंदेन हुआ, कारिकम हुआ, ये सब कुछ हुए, उसके बाद हम एक सब एक इनसान के जैसे हो जाते हैं, वो परंपरा में भी है और वो उसको कायम भी रखना चाहिए, पनी जी हम सब जानते हैं, शास्त्री संगीत हो, चाहे निर्त्य हो, चाहे वो घराने के हिसाब से सारी चीजें होती है, घरानों में बटा हुआ है, अलग-अलग घराने हैं, आप जैपुर घराने से तालुक रखते हैं, आपके घराने के बारे में कुछ हमें बताएं, क्या खासियत है, कैसे ये घराना दूसरे घरानों से जो है वो अलग होता है हाँ बहुत बड़ा विशे है चोटा सा एक उदारन ये दे सकते हैं कि घराने जो थे वो एक जैसे स्टेट होती राज्य होते हैं राजस्तान उत्रप्रदेश मध्यप्रदेश इस तरीके से वो उस वक्त जिस कला परफूली थो रही थी अब बन रही थी उस वक्त ये ट्रडिशन बने ये घराना है उसके खुश्बू भी आई और उसके फूल अलग अलग जगाओं के पाड़ों पर जाएं तो एक अलग बातावन में फूल और वह बनसपती मिलेगी आपको समुद्र के किनारे चले जाएं तो कुछ और मिलेगा देतिले ही चले जाएं उसी तरीके से मुझे अपने इस जैपूर के बारे में ये कहना कि जैपूर घराने में शुरू से ये रह से रहा और मंदिरों में क्योंकि हमारे मुगंल शासन तो हुआ लगा जो मन्दिरों का एक ऐसर था वो तब भी था और वो चलता चला गया और एक और कहता है जितने बोल आप मूंसे बोल रहे है जो कथा आप ञूंसे कहरे हैं वो करके दिखा हूं इसा कथा काहिस किना तो वो उसकी सफाई और उसकी तैयारी और हमारे जो भावपक्ष जैपुर घराने की विशेष्टा मेरे को जो लगती है, मैंने इतने सालों में जो महसूस किया, वो मुझे ऐसा लगा कि हमारे हम शिंगारिक्ता के साथ भक्ति का बहुत बहुत परोत रहा है, उसको मिला के रखा जी मैं इसी बात पर मैं आने वाला था, ऐसा कहा जाता है, कि जैपुर घराने की प्रस्तूत्यां होती है, उसमें धार्मिक्ता की बात आती है तो धार्मिक्ता को हम लोगों के लिए, को ऐसा समझाया गया, कि कृष्ण जो है, वो सखा है क्रिश्न सखा मिल गए ग्वाली नगर हिरत पिरत जब देख लियो तब ग्वाल के कांदे चड़ माकर उतार लियो और खाये लियो धदकी मटकी जटकी पटकी और दूद को भी भिखेर दियो पकड लियो राधाने जब तब ग्वाल बाल सब भाग गए ददी खाये गए गैंना वह रित तट olarak जैसे कालिये दमन के बॉह खोशिंक अधा झार्य त में चुक्वारदा जियामा समय दादा जी लिखेस तो उसमें नागी नहीं उसके वो भेकल तुम हुभाल गुपाल लाला जब वह पहुंचे नाक के पास तुम भाल गुपाल लाला हमको आता तरह से तुम त treaties कहां लड़ने आ गई हो लास्ट में लाइन आ रहे हैं कि अब अहु जानो तुम हो कृष्ण अवतार प्रभु जी तुम कृष्ण नहीं अवतार हो प्रभु जी के तो यह दोनु बातें जो है ना परसपर वो हमें सिखाई और समझाई जाती है तो इसलिए उसका प्रेजेंटेशन या उस भावपक्ष को इस तरीके से रखते हैं हमारे पत्संचालन का भी गुरुजी काफी महत्व है जैपुर घराने की प्रस्तूतियां है उसमें पत्संचालन लडियां यह सब चाले जैसे पल्टे बोल हम लोग पल्टे करते हैं लेबांट करते हैं तो लेकिन वह यह कि आपके टेस्ट की बात है कोई ज्यादा तीखा खाना पसंद करता कोई थोड़ा मीठा पसंद मिला लेता है ऐसा भी बात पर यह पंदी जी मैं इस इंट्रिव्यू के लिए जब आ रहा था और मैंने अपने एक मित्र को बताया कि मैं जा रहा हूं राओं जी से आज मुजिकल हरीटेज के लिए बातचीत करूंगा तो उन्हें कहा कि लमचंड परन के बोल जरूर सुनना उनसे तो सुनाएं जरा यह बोल हमें भी पता चले हमारे दर्शकों को भी कि यह हैं क्या पंदी जी दो बट नायाब आपके सांथे इंस्टूमेंट्स ऐगर कुछ बिइrielाफ़ चाहें अब बताना चाहें में थे जीवन में उसी को स्धाले तो मंझे गभी ही लगती है मुझे ऐसा लगता कि एक जीवन कमै एक चीज के लिए इतनी ये बड़ी-बड़ी परंपरा ही रही और गुजर्गों ने कैसे-कैसे बना दी लेकिन नहां ये कभी-कभी जैसे क्ला सिकाते हो वक्त कोई नहीं है क्लास में या कहीं कर में कोई पस गया तो तो अचा हम जो तबला बजाते हैं एक इसकी विशेष्टा और भी बताऊं जितने भी आप निर्थे गुरुओं से बातचीत हो या कभी आप उनके करकम में देखेंगे हम लोग जो भी बजाएंगे या गाएंगे है निर्थी के आसपास जैसा है कि मुझे कहें कि किसी दिली घराने का कोई विशेष काइदा है यह सब शाहिद हम इतना नहीं पजाएं पर निर्थे के बोलनों को जरूर हम तबले के साथ उनके साथ बजा देते हैं जैसे अभी निर्थे के बोल लिए अभे धाती पर बजा तो लेंगे पर वो एक सही मायने में जैसा होना चाहिए वो बात इमादारी से नहीं होगी वैसे ही जैसे कभी गायने में अब होता है क्या है कि आप कुछ बंदिश आप चाहते हैं कि यह बंदिश ऐसे गाई जाए क्योंकि मेरे मन में वो भाव या जो भी कुछ आ रहा है कि मैं ऐसा करूँ अब गायक है ने अचली उन्होंने अपनी गायकी का एक परमपरा अनुसार जैसे गायन सीखा है अब यह नहीं जरूरी है कि जैसा उन्होंने गायन सीखा है वैसा ही मेरा भाव मेरे मन में आ रहा ह ही है वह अलग तरीके की हो गई तो अब तब हम अपने कैसे बता रहेते है अब मेरे मन में ऐसा रहा है क्रिशन जैसे अश्टपद यह के नाचेता सुधंग श्री नदनन्द यह सुदाजी की रचना है हर सक्ष इसे कई लोग करते भी है कई लोग कराते भी हैं उनकी अब आप देखेंगे तो अगर किसी और गुरुजन को निर्ते करते या इस पर भाव करते विए देखेंगे तो वो उनकी राग कुछ अलग होगी क्योंकि उनका वो मनों को छूने वाला वो स्वर जो है स्वर ऐसी चीज है जो दिल को छूती है तो तो गले से निकलती है, जब तक वह न पहुंचे तो यहां गले से और दिल को छूने से ही स्वर निकलता है और दिल को छूने से वह भाव बन पाता है, अगर हम ऐसे उपरी तो पर करें तो गहराई का भाव नहीं बनेगा, तो मुझे ऐसा लगा, श्रीन दन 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 नाचत तो दन ऐसा संगीत हम लोगों का मिलके चल रहा होता है, बहुत-बहुत शुक्तिया पंडी जी, आप यूहीं अपनी इस कला से लोगों को लोगों को ये कला लोगों तक ले जाते रहें, इसका विस्तार करते रहें, और हमारी तरफ से, हमारे इस प् और नित्य और वाद्यंत्रों की बातचीत कर रहें, जो इस प्लेटफॉर्म का नाम मुजिकल हरीटेज है, उसकी तरफ से आपको बहुत-बहुत-बहुत शुपकाम नाएं, तो ये थे जैपुर घराने के कलाकार राजेंद्र गंगानी जी, जिनसे हमने बातचीत की, अग अपनी परंपरा की तरफ आगे बढ़ना, अपनी जड़ों की तरफ जाना, उन जड़ों की तरफ जहां से हमें अपना इतिहास पता चलता है, हमें हमारा संसकार मिलता है, हमें हमारी परंपराएं मिलती है और जहां से आती है एक अनुखी खुश्बू, धन्यवाद